क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सिडनी के मैदान में कल सुबह से तीसरा टेस्ट मैच शुरू हो जाएगा। दूसरा टेस्ट जीतकर भारत का मनोबल सातवें आसमान पर है और अब बारी तीसरे टेस्ट मैच की है। तीसरे टेस्ट को लेकर टीम को लेकर कई अटकलें लग रही थी, कई बातें हो रही थी और अब जो टीम की घोषणा हुई है वो हैरान करने वाली है। बड़ी बात यह भी है कि हेड कोच रवि शास्त्री की बिल्कुल नहीं चली है और कप्तान रहाणे, उपकप्तान ROHIT SHARMA ने मिलकर बेहद शानदार टीम बनाई है और टीम में सिर्फ दो बड़े बदलाव किए गए हैं। तो कैसी है तीसरे टेस्ट मैच की टीम, कौन हुए टीम में शामिल और किस दिग्गज को किया गया बाहर, आपको बताते हैं। आप इस टीम को लेकर कमेंट करें और वीडियो को शेयर भी करें। तो सिडनी के मैदान में गुरुवार को सुबह पांच बजे से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टेस्ट मैच शुरू होगा। तीसरे टेस्ट मैच की टीम के लिए कई तरह के स्पेकुलेशन लगाए जा रहे थे। हिटमैन के साथ कई तरह के बदलाव की बात भी कही जा रही थी, लेकिन जो बदलाव सामने आए हैं वो हैरानी भरे हैं, क्योंकि टीम में रवि शास्त्री की बिल्कुल भी नहीं चली है। तो सिडनी टेस्ट मैच के लिए टीम इंडिया में ROHIT SHARMA की वापसी हुई है। जी हां, हिटमैन की वापसी हुई है और बड़ी बात यह है कि ROHIT SHARMA सिडनी टेस्ट में ओपनिंग करेंगे। शुभमान गिल के साथ रोहित ओपन करने आएंगे और पहले दो टेस्ट में फेल रहने वाले मयंक अग्रवाल को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। बड़ी बात यह भी है कि ROHIT SHARMA को लेकर रवि शास्त्री ने कहा था कि हिटमैन मिडिल ऑर्डर में भी खेल सकते हैं, लेकिन रोहित ने तब भी साफ साफ कहा था कि वो ओपनर हैं और ओपनिंग ही करेंगे और इसीलिए रोहित ने अपनी ताकत भी दिखा दी और रोहित ही गिल के साथ ओपनिंग करेंगे। तीसरे नंबर पर कोई बदलाव नहीं है, यहां पर चेतेश्वर पुजारा ही खेलेंगे। पुजारा की कोहनी में चोट थी, लेकिन अब पुजारा पूरी तरह से फिट हो गए हैं और तीसरे नंबर पर खेलने के लिए आएंगे। चौथे नंबर पर कप्तान AjinkyaRahane ही खेलने आएंगे। रहाणे ने पिछले मैच में सेंचुरी लगाई थी और यहां भी उम्मीद यही है रहाणे से। बात करें पांचवें नंबर की तो यहां पर कई तरह की बातें हो रही थी, लेकिन जैसे ही राहुल चोट की वजह से पूरी सीरीज से बाहर हुए तो भारत के पास हनुमा विहारी के अलावा दूसरा विकल्प ही नहीं बचा और इसीलिए पांचवें नंबर पर एक बार फिर से विहारी को ही रखा गया है, जबकि छठे नंबर पर विकेट कीपर ऋषभ पंत खेलने आएंगे। ऋषभ पंत को सिडनी की पिच खासी पसंद आती रही है। पिछली सीरीज में भी पंत ने यहां सेंचुरी लगाई थी, तो इस सीरीज में भी अभ्यास मैच में सिडनी के ही मैदान में ऋषभ पंत ने तूफानी शतक लगाया था और अब तीसरे टेस्ट मैच में भी ऋषभ से यही उम्मीद होगी।
इसके बाद टीम में वही दो ऑलराउंडर रखे गए हैं, रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन। दोनों ही ऑलराउंडर की भूमिका में होंगे और स्पिन डिपार्टमेंट भी संभालेंगे। जबकि विशुद्ध गेंदबाजों की बात करें तो यहां पर बिल्कुल उसी खिलाड़ी को खिलाया गया है जो हमने शुरुआत में आपको बताया था। दिल्ली के दबंग नवदीप सैनी अपना पहला टेस्ट मैच खेलेंगे। सैनी सबसे पहले टेस्ट टीम में आए थे और इसीलिए शार्दुल और नटराजन से पहले नवदीप सैनी को टेस्ट मैच खेलने का मौका दिया गया है और सैनी सिडनी के मैदान में अपना टेस्ट डेब्यू करेंगे क्योंकि उमेश यादव चोट की वजह से टीम से बाहर हो चुके हैं। वहीं इसके अलावा जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज टीम में बने हुए हैं। यही दोनों गेंदबाज पेस अटैक को लीड करेंगे और इन दोनों से बड़ी जिम्मेदारी होगी, विकेट लेने का बड़ा दारोमदार इन दोनों पर होगा। तो कुल मिलाकर टीम में सिर्फ दो बदलाव हैं। पहला बदलाव ओपनिंग में है जहां हिटमैन ROHIT SHARMA वापसी कर रहे हैं, जबकि दूसरा बदलाव तेज गेंदबाजी में है। यहां नवदीप सैनी को टेस्ट डेब्यू का मौका मिल रहा है। रोहित और रहाणे ने बिल्कुल परफेक्ट टीम बनाई है और ये टीम सिडनी के मैदान में कमाल कर सकती है। तो आपका इस टीम पर क्या कहना है, इस कॉम्बिनेशन को लेकर क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को अभी शेयर करें। क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OF CRICKET को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OF CRICKET की हर खबर सबसे पहले।